शनिवार व्रत कथा। अगर आप लोग शनिवार व्रत करते हैं तो ये कथा पूरा सुनिएगा, आधा मत सुन के छोड़ दीजिएगा, नहीं तो शनि भगवान क्रोधित हो जाते हैं। ऐसे में आप पूरा कथा सुनते हैं तो आपको मन चाहा मनोकामना पूरा होगा। चलिए कथा सुनाते हैं। एक समय की बात है, सभी नवग्रहों सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि, राहु और केतु में विवाद छिड़ गया। विवाद का कारण था कि इनमें से सबसे बड़ा कौन है। कोई निर्णय न होने पर सभी देवराज इंद्र किसी एक पक्ष का नहीं ले सकते थे, इसीलिए उन्होंने निर्णय देने में अपनी असमर्थ जताई। परंतु उन्होंने उन सबको पृथ्वी पर राजा विक्रमादित्य के पास जाने की सलाह दी, क्योंकि राजा विक्रमादित्य अति न्यायप्रिय थे। इंद्र ने कहा कि वे ही सबका निर्णय कर सकते हैं। इंद्र की सलाह से सभी ग्रह एक साथ राजा विक्रमादित्य के पास पहुंचे और अपने आने का कारण बताया। राजा इस समस्या से अति चिंतित हो उठे, क्योंकि वे जानते थे कि अगर उन्होंने किसी एक को बड़ा बताया दिया तो बाकी ग्रह कुपित हो जाएंगे। तब कांस्य, पीतल, सीसा, रंगा, जस्ता, अभ्रक और लोहे से सिंहासन बनवाए और उन्हें इसी क्रम से रख दिए। राजा विक्रमादित्य ने उन सबसे निवेदन किया कि आप सभी अपने सिंहासन पर स्थान ग्रहण करें। जो भी अंतिम सिंहासन पर बैठेगा वही सबसे छोटा होगा। लोहा सिंहासन सबसे अंत में था, इसी अनुसार और लोहे सिंहासन पर बैठने वाला सबसे छोटा हो गया। शनिदेव सबसे अंत में लोहे सिंहासन पर बैठे, तो इसीलिए वही छोटे फिर से तो इसीलिए वही सबसे छोटे कहलाए। शनिदेव को लगा कि राजा ने यह जानबूझकर किया है, इसीलिए उन्होंने कुपित होकर राजा से कहा, राजा तू मुझे नहीं जानता। सूर्य एक राशि में एक महीना, चंद्रमा सवा दो महीना दो दिन, मंगल डेढ़ महीना, बृहस्पति तेरह महीना व बुध और शुक्र एक महीना विचरण करते हैं, परंतु ढाई से सात सात साल तक रहता हूँ। शनिदेव क्रोधित होकर उन्होंने फिर से शनिदेव क्रोधित होकर कहने लगे कि श्री राम की साढ़े साती आने पर उन्हें वनवास हो गया। रावण साढ़े साती आने पर वह वानरों की सेना से परास्त हो गया।
अब तुम सावधान रहना। ऐसा कहकर शनि देव वहां से चले गए। इसके बाद अन्य देवताओं ने भी वहां से प्रस्थान कर लिया। कुछ समय बाद राजा की साढ़े साती आई। तब शनिदेव घोड़े के सौदागर बनकर वहां आए। किसी ने राजा को सूचना दी कि कोई घोड़ा का सौदागर आया है तथा उसके पास जो घोड़े हैं वो बहुत बढ़िया है। राजा ने यह समाचार सुनकर अपने अश्वपाल को उस सौदागर से घोड़े खरीदने को आदेश दिया। अश्वपाल ने कई अच्छे घोड़े खरीदे। वह एक सर्वोत्तम घोड़े को राजा को सवारी हेतु दिया। राजा जैसे ही उस घोड़े पर बैठा वैसे ही वह घोड़ा भागकर वन की ओर चला गया। वन में काफी अंदर पहुंच वह घोड़ा गायब हो गया और राजा भूखा प्यासा जंगल में भटकता रहा। भटकते भटकते राजा को बेहद प्यास लगी। तब एक ग्वाले ने उसे पानी पिलाया। राजा ने प्रसन्न होकर उसे अपनी अंगूठी दे दी। वह अंगूठी देकर राजा आगे चल दिया और नगर में पहुंचा। वहां उसने अपना नाम उज्जैनी निवासी बीगा बताया। वहां एक सेठ की दुकान से उसने जल इत्यादि पिया और कुछ विश्राम भी किया। भाग्यवश उस दिन सेठ की बड़ी बिक्री हुई। सेठ खुश होकर उसे उसने एक खूंटी देखी जिस पर एक हार टंगा था। राजा ने देखा कि खूंटी उस हार को निगल रही है और थोड़ी देर में पूरा हार गायब हो गया। सेठ ने समझ कि बीका ने हार चुराया है। उसने बीका को कोतवाल के पास पकड़वा दिया। फिर राजा ने भी उसे चोर समझकर उसके हाथ और पैर कटवा दिए। वह चौरंगिया बन गया और नगर के बाहर फिंकवा दिया। वहां से एक तेली निकल रहा था। उसे राजा पर दया आया और उसने बिका हुआ अपनी गाड़ी बैठा लिया। वह अपनी जीभ से बैलों को हाँकने लगा। उस काल राजा की शनि दशा समाप्त हो गई। वर्षा ऋतु आने पर राजा मल्हार गाने लगा। तब वह जिस नगर में था वहीं वहीं की राजकुमारी मनभावनी को इत, वह इतना भाया कि उसने मन ही मन प्रण कर लिया कि वह उस राग गाने वाले से ही विवाह करेगी। उसने दासी को राग गाने वाले को ढूंढने के लिए भेजी। दासी ने बताया कि एक चौरंगिया है, परंतु राजकुमारी न मानी। अगले ही दिन से राजकुमारी अनशन पर बैठ गई कि वह विवाह करेगी तो उसी से। उसे सबने बहुत समझाया, फिर भी जब वह नहीं मानी तो राजकुमारी के पिता उस तेली को बुलाया भेज दिया और विवाह की तैयारी करने को कहा। फिर उसका विवाह राजकुमारी से हो गया। एक दिन सोते हुए स्वप्न में शनि देव ने राजा के विक्रमादित्य से कहा, राजन देखा तुमने मुझे छोटा बताकर कितना दुख झेला।
तब राजा ने उनसे क्षमा मांगी और प्रार्थना की, हे शनिदेव, जैसा दुख मुझे दिया है किसी और को न दे। शनिदेव मान गए और कहा, जो मेरी कथा और व्रत करेगा उसे कोई दुख न होगा तथा वो नित्य मेरा ध्यान करेगा और चींटियों को आटा डालेगा, उसके सारे मनोरथ पूर्ण होंगे। साथ ही शनिदेव राजा को उसके हाथ पैर वापिस दे दिए। प्रातः आंख खुलने पर राजकुमारी ने जब राजा को देखा तो आश्चर्यचकित रह गई। बीका ने उसे बताया कि वह उज्जैन का राजा विक्रमादित्य है। सभी अत्यंत प्रसन्न हुए। सेठ ने जब यह सुना तो पैरों पर गिरकर क्षमा मांगने लगे। राजा ने कहा कि वह मेरा शनिदेव का कोप था, इसमें किसी का कोई दोष नहीं। सेठ ने फिर भी निवेदन किया कि मुझे शांति तब ही मिलेगा जब आप मेरे घर चलकर भोजन करेंगे। सेठ ने अपने घर कई प्रकार के व्यंजन से राजा को सत्कार किया। साथ ही सबने देखा कि जो खूंटी हार निगल गई थी वही उसे उगल रही थी। सेठ ने उनके मोहरे देकर राजा का धन्यवाद किया। अपनी कन्या श्री कनवरी से शादी करने का निवेदन किया। राजा ने सहर्ष स्वीकार कर लिया। कुछ समय पश्चात राजा अपनी दोनों रानियां मनभावनी और श्री कनवरी को उज्जैन नगरी के लिए निकल पड़े। वहां नगरवासियों ने सीमा पर ही उनका स्वागत किया। सारे नगर में दीपमाला हुई, सबने खुशी मनाई। राजा ने घोषणा किया कि मैंने शनिदेव को छोटा बताया था, जबकि असल में वही सर्वोपरि हैं। तब से सारे राज्य में शनिदेव की पूजा और कथा नियमित रूप से होने लगी। सारी प्रजा ने बहुत समय खुशी और आनंद के साथ बिताया। जो कोई शनिदेव की इस कथा को सुनता है या पढ़ता है उसके सारे दुख शनिदेव दूर करते हैं। बोलिए शनिदेव की जय।